हाई एव्रीवान वेलकम बैक अगें टू माई चैनल रिप्लानिश एडूकेशन और यहां पर रहने वाली है रहेंगी यहां पर मेरिट बेसिस पर आपका सेलेक्शन रहेगा सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में क्लियर होने वाली है जो हमाँ पर में जो जो जनल क्लियर हो जाएगी आप मेरे चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं ऐसी ही इंपोमेशन के लिए तो यहां पर देख लेते हैं गवर्मेंट ऑफ अंधरपर्देश हेल्थ मेडिकल एंड वेलपेर से विक इंसे रिलीज हुई है रेगुलर पोजिशन यहां पर रहेगे सो स्क्रोल डाउन करके देखे तो आपको यहां पर क्लियर हो जाएगा ऑफ यहां पर चेक कर सकते हैं और पर भी डिमांड की गई यहां पर साथ ही साथ में चेक कर सकते हैं अगें स्क्रूल डाउन करके देखे तो पेशिकेल आपको विजिबल होगा यह रहेगा 7 CPC के recording काफ़ अच्छा salary scale रहेगा जैसा मैंने starting में बता है कि 42 years age रहे है कि maximum जो other candidates रहेगी, other categories रहती है और बाके जो अगर reservation से belong करते हैं, EWS, SC, ST, BC के लिए 47 years रहेगी जो handicap person रहते हैं, उनके लिए 52 years maximum age रहेगी, यहाँ पर pay scale 7 CPC के साथ यहाँ पर 30,000 extra भी मिलेंगी will be paid in addition to the salary यह specify किया है again आप scroll down करके देखे तो यहाँ पर आपको पता चलेगा selection procedure क्या रहेगा यहाँ selection procedure में बताया है कि merit basis rule of reservation को भी ध्यान रखा जाएगा merit basis पर आपका selection किया जाएगा यहाँ पर total 100 marks का यहाँ पर के basis पर आपकी merit बनेगी जो कि आपको यहाँ पर इन्हों elaborate किया हुआ है कि कितने कितने marks किस-किस percentage के यहाँ पर grades भी दिया जाएगा A, B, B+, B negative वाइसे करके हैं आपर properly mention किया हुआ हुआ है सारी चीज़े अब चलते हैं जो subjects रहेंगे उसको हम clear कर लेते हैं subjects जाने से पहले मैं बता रहती हूँ जैसे आपको online apply करना है last date रहेगी 9th of September तक आपको online apply करना है thousand rupees fee रहेगी categories के लिए जो कि journal के रहेंगे 500 rupees fee रहेगी BC, EWS, ST और PH candidates के लिए 500 rupees fee रहेगी online ही इसमें आपको pay करना होगा fee भी again scroll down करके देखें तो यहाँ पर details पता चल जाएंगी आपको जो जो आपको attach करना है अब यहाँ पर बात करेंगे जो subjects रहेंगे जैसे कि NSTC रहेगा 33 यहाँ पर vacancies लेकर आया है dermatology में 4 रहेगी emergency medicine में रहेगी 15 ENT के लिए 8 general medicine के लिए रहेगा यहाँ पर 34 vacancies है general surgery के लिए 25 रहेगा hospital administration department के लिए भी यहाँ पर vacancies है 9 nuclear medicine के लिए 6 OBG यहाँ पर 23, 3 लेकर आया orthopedics में भी vacancy है 19 pediatrician के लिए भी vacancy है 11 radiology के लिए 34 radiotherapy 2, TB के लिए 2 transfusion medicine के लिए 5 forensic medicine के लिए 10 आईसे करके यहाँ पर सारे subjects दियो है total subjects यहाँ पर vacancies है 37 और total vacancies है यहाँ पर 488 positions काफी अच्छी vacancies यहाँ पर release हुई है जैसा कि मैंने आपको details बता दी है apply करने के बाद अगर आपको इसमें कोई भी forms चाहिए होता है यहाँ पर सारी चीज़े forms में attach करके देवे जो कि आपको requirement है अगर आपको यहाँ पर fill करना है तो वो आप fill करके इसमें लगा सकते है तो I hope यह information clear हो गई है अगर ऐसे ही information आपको पसंद आते है तो video को like जरूर करें चैनल जरूर subscribe करें साथ ही मैं suggestions जरूर दे मैं आपको suggestions कर बहुत ध्यान रखते हूं जैसे last candidates ने मुझे बताया कि education के लिए चाहिए या mechanical engineering के लिए subjects चाहिए तो मैं जल्द ही आपके लिए वो information भी लेकर आने वाले हूं So guys, thank you and have a nice day